हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Indian Coast Guard Navik(GD) के लिए Physics के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। बच्चे, आज का हमारा टॉपिक होगा kinematics. यह kinematics का पार्ट थ्री है। इससे पहले हम दो और पार्ट दे चुके हैं, आप अगर उसे नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। यहाँ पे हम आपको बता दें कि हम kinematics के एक और पार्ट देंगे जिसमें आपको प्रोजेक्टाइल मोशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को करवाएंगे और वहाँ पे उस टॉपिक को हम ख़त्म करेंगे kinematics को। फिर आगे हम नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ेंगे। आपको हम हर एक आपके जितने भी आपके टॉपिक्स हैं, जितने भी चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं बच्चे, उन सभी चैप्टर से हम आपको चार चार वीडियो देंगे। कितने बच्चे? चार चार वीडियो देंगे और सभी सभी वीडियो में आपको पाँच पाँच क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। यानी हर एक चैप्टर से आपको बीस क्वेश्चंस करवाए जाएंगे और बीसों क्वेश्चंस आपके कंसेप्ट को लगभग लगभग आपको कवर करवा देंगे हम उस बीस क्वेश्चंस में। और बच्चे हम आपको बता दें कि आपको फरवरी तक, फरवरी लास्ट तक आपका पूरा सिलेबस Physics का, मैथमेटिक्स का ख़त्म कर देंगे हम। हमसे जितना हो सकेगा हम उतना तेज़ी में करेंगे, लेकिन बच्चे बस आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। बहुत सारे बच्चे अब हमसे, बहुत कम ही बच्चे अभी तक जुड़ पाए हैं, तो प्लीज़ हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने दोस्तों को शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं, उन्हें भी जोड़ें यहाँ पे, उन्हें भी बोले चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, उन्हें अगर video Acha lage तो बोले वीडियो को लाइक करने के लिए। तो प्लीज़ आप हमें भी सपोर्ट करें। हम आपके फरवरी लास्ट तक आपके मैथ और Physics दोनों के सिलेबस को ख़त्म कर देंगे और उसके बाद जो बचेंगे कुछ दिन मार्च में, तो उसको हम क्या करेंगे, दस मार्च के बीच, दस तारीख जो बचेंगे मार्च में, मिड मार्च में आपके एग्जामिनेशन होते हैं, तो आपको क्या करेंगे, दस के बीच हम क्या करेंगे, आपको सिलेबस के जितने अभी तक हमने चैप्टर्स पढ़ाए हैं और जितने सिलेबस आपके, आपके चैप्टर्स आपके सिलेबस में हैं, उन सभी को आपके कहने के अनुसार ही हम उसको क्या करेंगे, उनके शॉर्ट कंसेप्ट को रिवीजन करवा देंगे। फार्मूला वार्मूला जो भी होते हैं उन सभी को क्या करेंगे, रिवीजन करवा देंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे क्या है, आप अगर चाहिएगा कि नहीं क्वेश्चन ही करवा दीजिए तो क्वेश्चन ही करवा देंगे, लेकिन फार्मूला रिवीजन करवा देंगे तो ताकि क्या होगा, आप अगर कुछ क्वेश्चंस हमने उस कुछ कंसेप्ट पे नहीं भी करवाया होगा तो वो भी आपका वहाँ पे पकड़ा जाएगा, ठीक है। तो बस प्लीज़ बच्चे आप हमें सपोर्ट करें, आप अपना योगदान, हम अपना योगदान आपको पूरे तरफ से दे रहे हैं, आप भी अपना योगदान दें, अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। तो चलिए बच्चे वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में हमने क्वेश्चंस दिया है ताकि किसी भी बच्चे को प्रॉब्लम ना हो। बच्चे वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखिए, हर एक बातों को सुनिए जो भी हम बोल रहे हैं आपको, हर एक बात हमारा यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात होता है, उससे आपको कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा। देखिए पहला क्वेश्चन हमारा, average velocity of particle moving in a straight line. आपको बताने हैं पार्ट, किसी पार्टिकल का एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी आपको बताने हैं कि अगर वो पार्टिकल किसी स्ट्रेट लाइन में सीधी रेखा में मूव कर रहा है विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन ए, यानी किसी कांस्टेंट एक्सेलरेशन ए से, ठीक है। तो आपको और क्या है उसका यू इनिशियल, इनिशियल वेलोसिटी कितना दे रहा है इसका, यू दे रहा है, और कितने सेकेंड में, फर्स्ट टी सेकेंड में, कितना सेकेंड में बच्चे, फर्स्ट टी सेकेंड में। तो आपको बताना है कि उसका एवरेज वेलोसिटी क्या होगा। देखिए क्वेश्चंस को हम अगर हिंदी में भी पढ़े तो आपको बताएं कि एक सीधी रेखा से चलते हुए एक कण का औसत वेग निकालना है अगर पहले से वह निरंतर त्वरण ए से चल रहा है और प्रारंभिक वेग यानी इनिशियल वेलोसिटी इसका यू है इन टी सेकेंड में। तो आपको एवरेज वेलोसिटी बताना है, किसका बताना है, एवरेज वेलोसिटी उस पार्टिकल का बताना है कि अगर वो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, उसका एक्सेलरेशन ए है, इनिशियल वेलोसिटी यू है, टाइम टी है, तो उसका एवरेज वेलोसिटी क्या होगा। तो देखिए आप हमेशा ध्यान रखिए कि एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी को याद करने का, निकालने का फंडा क्या होता है। एवरेज वेलोसिटी को निकालने का फंडा होता है बच्चे total distance upon total time, ठीक है। हम टोटल डिस्टेंस को कैसे निकालें, टोटल डिस्टेंस को कैसे निकालें, how to find the total distance of the particle. तो कैसे निकालें टोटल डिस्टेंस ऑफ पार्टिकल को, तो देखिए हमें एक रिलेशन पता है, क्या पता है कि एस इक्वल टू होता है बच्चे U T plus half of A T square, ठीक है। और हमारा यहाँ पे, ए, डिस्प्लेसमेंट यही तो चलेगा, डिस्प्लेसमेंट यही चलेगा, तो यहाँ पे हम एस लिखेंगे और यू के जगह पे हमारा इनिशियल वेलोसिटी क्या दिया जा रहा है, हमें इनिशियल वेलोसिटी यू ही दिया जा रहा है, टाइम टी ही दिया जा रहा है, तो यू टी तो ये भी हो गया plus half of acceleration A दिया जा रहा है, तो ए हो गया टी स्क्वायर, यानी हमारा डिस्प्लेसमेंट यही होगा। उस पार्टिकल ए एक्सेलरेशन से यू वेलोसिटी से टी सेकेंड में इतना ही डिस्प्लेसमेंट को कवर करेगा। तो हम एवरेज वेलोसिटी निकालने के लिए क्या करेंगे, ऊपर यू टी लिख देंगे, क्या लिख देंगे, ऊपर यू टी लिख देंगे, यानी एस का वैल्यू, यानी S upon T, T distance में एस डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है तो एस का वैल्यू यहाँ से डाल देंगे, क्या डाल देंगे, U T plus half of A T square upon T डाल देंगे। अब क्या करेंगे, ऊपर नीचे टी से डिवाइड कर देंगे, तो ये हो जाएगा U plus half of A T, यानी कौन सा ऑप्शन है, U plus half of A T, यानी ऑप्शन नंबर ए। देख रहे हैं कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको हड़बड़ाना नहीं है, बिल्कुल हड़बड़ाना नहीं है, लल्लू सा क्वेश्चन है। आपको बस जैसे जैसे हम आपको बताते गए हैं Kinematics को क्वेश्चंस को बनाने के लिए जो भी दिए गए हैं उसको लिखिए और आपके जो रिलेशंस आपको पते हैं, फार्मूला पता है, उसको ध्यान में लाइए और सोचिए कि ये हमारा दिया हुआ गिवन टर्म सब कहाँ पे फिट होगा, बस फिट कीजिए, आंसर लाइए, ठीक है। समझ रहे हैं कैसे, कैसे निकालें एवरेज वेलोसिटी, बस बेसिक कंसेप्ट से हम जा रहे हैं। एवरेज वेलोसिटी का फंडा distance, total distance upon total time, total displacement upon total time, total displacement निकाल लिए, टाइम तो दिया हुआ है, सिंपली डिवाइड कर दिए। नेक्स्ट है आपका a car moves from X to Y. एक कार है कोई, क्या कर रहा है बच्चे, एक कार है कोई, वो क्या कर रहा है, किसी एक्स डिस्टेंस से, किसी एक्स से मूव से जाकर वाई पे मूव कर रहा है विथ वेलोसिटी वी से, यानी कोई कार है जो कि किसी एक्स से लेकर वाई तक जा रहा है और कितने वेलोसिटी से जा रहा है, वी वेलोसिटी से जा रहा है, और रिटर्न कर रहा है कहाँ पे, यही कार है जो कि क्या कर रहा है, रिटर्न कर रहा है किसी यू वेलोसिटी से कहाँ पे, अपने एक्स की ओर, कहाँ पे, अपने एक्स की ओर, ठीक है, यानी वाई से रिटर्न कर रहा है एक्स की ओर यू वेलोसिटी से, ठीक है। तो आपको निकालना है एवरेज स्पीड, क्या निकालना है, एवरेज स्पीड। तो देखिए आपको क्या बना रहा है, फिर उल्लू बना रहा है, वही एवरेज स्पीड वाला फंडा है। एवरेज स्पीड वाले से क्वेश्चंस आते हैं आपके, अच्छे लेवल के भी क्वेश्चंस बन दिए बनाए जाते हैं कभी-कभी, और जो जो हम बताए हैं लगभग उसी से इधर उधर घुमा फिरा के पूछेगा आपसे। तो एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी मार्कर थोड़ा सा बच्चे बनाया हुआ है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है लिखने में, तो इसके लिए हम सॉरी। तो देखिए एवरेज वेलोसिटी को हम कैसे निकालते हैं, एवरेज वेलोसिटी को निकालने के total displacement upon total time, यही निकालते हैं एवरेज वेलोसिटी। और हमारा एवरेज यहाँ पे स्पीड दिया जा रहा है तो हम क्या करेंगे, एवरेज स्पीड दिया जा रहा है तो हम क्या करेंगे, इसको टोटल डिस्टेंस मान लेंगे, टोटल डिस्टेंस, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस हम कैसे पता करेंगे, तो मान लेते हैं क्या कि यहाँ से यहाँ तक जाने में एक्स डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो यहाँ से यहाँ आने में भी एक्स डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, तो एवरेज स्पीड आपका क्या हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। और टोटल टाइम यानी पहले वाले में अगर हम लेट अस अज्यूम कर लेते हैं कि पहले वाले में टी वन टाइम लग रहा है, दूसरे वाले में टी टू टाइम लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, T one plus T two. हम टी वन टी टू कहाँ से निकालेंगे, हमें तो यू और वी के टर्म में आंसर लाना है ना, तो हम टी वन टी टू कैसे निकालेंगे। तो देखिए डिस्टेंस इक्वल टू होता है speed into time, speed into time, ठीक है। तो टाइम इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यही होगा, सिंपल सा फंडा है, distance equal to speed into time, तो time equal to distance upon speed. Distance का हमें एक्स माना है हमने और स्पीड हमें इधर से जाने के लिए वी दे रहा है, तो एक्स अपॉन वी, तो टी वन का वैल्यू निकल गया एक्स अपॉन वी और टी टू का वैल्यू भी निकल जाएगा हमारा क्या बच्चे, एक्स अपॉन यू। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, two into x upon T के जगह पे डाल देंगे एक्स अपॉन वी और फिर प्लस का साइन देंगे और टी टू के जगह पे डाल देंगे हम क्या, एक्स अपॉन यू. ये देखिए एक्स सभी में से कॉमन आ जाएगा, एक्स एक्स कट जाएगा, तो हमारा रिलेशन क्या हो जाएगा, two upon one upon V plus one upon U, ये यू है। तो ये क्या हो गया, नीचे वाले के एलसीएम लेंगे तो यू भी हो जाएगा, ये यू भी ऊपर चला जाएगा, तो two V U upon V plus U, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर ए। तो देख रहे हैं कितना सिंपल सा है, यहाँ पे मैथमेटिक्स है, अब इतना आपको आता होगा एलसीएम लेने, तो इसको तो हम आपको बताएंगे नहीं, जो फंडा हमको सिखाना है, जो कंसेप्ट सिखाना है वो हम आपको सिखा रहे हैं और उसे ही आप सीखते चलिए, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम हुआ तो बताइएगा, शायद कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, जो कंसेप्ट जो था हमने वो बताया। यहाँ पे एलसीएम लेने में प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए, एलसीएम लेने तो सबको आता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the slope of velocity time graph for retarded motion. आपको बताना है किसी वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप अगर वो रिटार्डेड मोशन में है तो क्या होगा। ढलान बताएं वेग समय ग्राफ का मंद गति के लिए यानी रिटार्डेड मोशन के लिए, क्या वो पॉजिटिव होगा, क्या वो नेगेटिव होगा, क्या जीरो होगा, या फिर पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको बताना है, क्वेश्चंस को समझिए कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपको दिया जा रहा है, उसका स्लोप बताना है कि वो रिटार्डेड मोशन के लिए कि वो क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव जीरो क्या होगा। तो देखिए हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप बनाते हैं वी और टी। वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप यही होगा, यहाँ पे वी लिखा जाएगा, यहाँ पे टी लिखा जाएगा। रिटार्डेड मोशन के लिए कह रहा है तो हमारा क्या होगा, बड़ी घटता हुआ दिखेगा, यानी ये क्या है, घटता हुआ मोशन है। क्या हुआ, ये घटता हुआ मोशन है, देख रहे हैं नीचे डाउनफॉल में जा रहा है, तो ये क्या हो गया, रिटार्डेड मोशन है। और इसका स्लोप निकालने के लिए हमें कहा जा रहा है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, थीटा लेंगे, ठीक है। हमने स्लोप के लिए एक लेक्चर दिया है, स्लोप समझाया है पूरा कि स्लोप क्या होता है, कंसेप्ट क्या होता है, आप जाके उसे देखिएगा। वो हमने स्लोप ऑफ स्ट्रेट लाइन ऐसे करके हमने एक वीडियो डाला है, आप स्ट्रेट लाइन की वीडियो में जाके देखें। वो वीडियो हमने एनडीए एयरफोर्स नेवी वाले बच्चों के लिए डाला था। तो ऐसा नहीं है कि आप नहीं देख सकते हैं, आप भी देख सकते हैं, क्योंकि कंसेप्ट तो वही होता है, ठीक है। क्वेश्चंस का लेवल सब सिर्फ सभी एग्जामिनेशन में डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो देखिए आपको थीटा का वैल्यू निकालना है, तो ये थीटा आपको दिख रहा है कि ये थीटा जो है आपका 90 से ज़्यादा है। थीटा क्या है, क्या है, ग्रेटर देन 90 डिग्री, ठीक है। तो ग्रेटर देन 90 डिग्री, तो टेन जो है आपका स्लोप हमारा हमेशा टेन थीटा होता है। स्लोप जो होता है बच्चे वो हमेशा टेन थीटा होता है। तो टेन थीटा क्या है, ग्रेटर देन 90 डिग्री, तो क्या होगा टेन थीटा बच्चे ये क्या होगा, निगेटिव होगा। टेन थीटा का 90 से ज़्यादा होगा तो टेन थीटा निगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, तो टेन थीटा का 90 से ज़्यादा होगा तो वो सेकेंड क्वाड्रेंट में चला जाएगा, और सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, टेन का वैल्यू निगेटिव होता है, ठीक है। पता होना चाहिए सभी चीज़, सिंपल सा कंसेप्ट है ये सब। तो टेन थीटा हमारा निगेटिव हो गया तो स्लोप क्या होगा हमारा, निगेटिव हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The displacement, a body is moving with straight line. एक बॉडी है जो कि स्ट्रेट लाइन से मूव कर रहा है। क्या कर रहा है बच्चे, एक बॉडी है जो कि किसी स्ट्रेट लाइन पे मूव कर रहा है। As shown in velocity time graph, किसी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में, ये आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो दिख रहा है, इसमें एक बॉडी है जो कि क्या कर रहा है, किसी स्ट्रेट लाइन पे मूव कर रहा है। ये सभी स्ट्रेट लाइन आपको दिख रहा है, ये सभी स्ट्रेट लाइन, ये सभी स्ट्रेट लाइन पे वो मूव कर रहा है बॉडी। तो आपको बताना है कि डिस्प्लेसमेंट और distance travel by body in eight second, यानी जो आठ सेकेंड तक वो जो मूव किया उस आठ सेकेंड में वो डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगा और डिस्प्लेसमेंट कितना ट्रैवल करेगा। इस एक पार्टिकुलर क्वेश्चन से आपको कितने सारे कंसेप्ट क्लियर होने वाले हैं, आप बच्चे इसको नहीं समझ पाइएगा। आप जब हम आपको बताएंगे तो आपको खुद याद होगा कि हाँ ये ये चीज़ सब हमको यहाँ पे अभी क्लियर हो गया। तो देखिए सबसे पहले तो एक कंसेप्ट क्लियर होगा क्या कि displacement time velocity time graph V T graph का एरिया जो होता है वो क्या देता है आपको, वो आपको डिस्प्लेसमेंट देता है। क्या देता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया डिस्प्लेसमेंट देता है। दूसरा कंसेप्ट क्लियर होगा यहाँ पे आपको कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो पॉजिटिव, निगेटिव और जीरो हो सकता है। तीसरा कंसेप्ट जो होता है डिस्प्लेसमेंट, और तीसरा कंसेप्ट होता है डिस्टेंस जो होता है वो क्या होता है, हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। अब देखिए इस तीनों कंसेप्ट को मिला के यहाँ पे इस क्वेश्चन को हमने बनाया है। तो इस क्वेश्चन को अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो देखिए हिंदी में भी यही लिखा गया है कि जैसा कि दिखाया गया है कि एक शरीर सीधी रेखा से घूम रहा है, वेग, वेग समय ग्राफ में यानी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में विस्थापन और दूरी आठ सेकेंड है, तो उसको उस, उस बॉडी के आपको क्रमशः यानी उस बॉडी के आपको डिस्टेंस और आपके उसके डिस्प्लेसमेंट दोनों बताने हैं, ठीक है। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, इस कंसेप्ट को जो सिखाएं अभी इसको मिटाएंगे हम। ये तीन कंसेप्ट आपको यहाँ पे सिखाए जाएंगे, देखिए कैसे। तो देखिए सबसे पहले कंसेप्ट को यहाँ पे लगाएंगे कि डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का एरिया हमें क्या देता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया हमें डिस्प्लेसमेंट देता है। तो डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, वीटी ग्राफ का एरिया, यानी वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया। चलिए हिंदी में भी थोड़ा लिख देते हैं। तो एरिया वेलोसिटी टाइम ग्राफ ऐसा भी लिख सकते हैं आप इंग्लिश वाले बच्चे। तो देखिए, तो वीटी टाइम ग्राफ का एरिया, तो वीटी टाइम ग्राफ का एरिया क्या होगा, एक ये एरिया, एक ये एरिया और फिर ये एरिया, ठीक है। और आपको याद रखिए कि डिस्प्लेसमेंट निगेटिव भी हो सकता है। तो पहले वाले एरिया कैसे निकालेंगे, टू इंटू फोर, और ये क्या है नीचे है तो इसका क्या हो जाएगा, माइनस के साथ लगाएंगे। क्या लगाएंगे, माइनस के साथ लगाएंगे हम। कितना कितना लगाएंगे माइनस के साथ, टू इंटू टू। देखिए लेंथ टू है, ब्रेथ भी क्या है, टू ही है, ठीक है। तो चलिए अब क्या हो गया, फिर प्लस लगाएंगे ऊपर वाले के लिए। ऊपर वाले के लिए कितना लगेगा, ऊपर वाले के लिए लगेगा टू इंटू फोर। तो इसके जब आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू आएगा फोर टू जा एट और फोर टू जा एट, आठ आठ सोलह और टू टू जा फोर, सोलह में से चार गया तो कितना के बच्चे बारह आ गया, यानी ये बारह मीटर हो गया, ठीक है। फिर क्या करेंगे, अब हम निकालेंगे डिस्टेंस। डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस देता है हमें स्पीड टाइम ग्राफ का एरिया। क्या है, स्पीड टाइम ग्राफ का एरिया हमें डिस्टेंस देता है। और याद रखिए सिंपली आप वेलोसिटी टाइम ग्राफ के जो एरिया होंगे उसमें जितने भी निगेटिव टर्म्स आएंगे क्या होंगे, वो सभी पॉजिटिव हो जाएंगे, यानी टू इंटू फोर होगा, फिर प्लस का साइन लगेगा, नीचे वाले के लिए भी टू इंटू टू प्लस ही होगा, फिर ऊपर वाले के लिए प्लस ही होगा, यानी डिस्टेंस कभी भी आपका निगेटिव नहीं होगा। यानी ये जो आपका माइनस का टर्म है ये यहाँ पे प्लस के टर्म में चेंज हो जा रहा है, यही सिर्फ डिफरेंस आता है और इसी डिफरेंस के कारण आपका आंसर भी क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। यानी वो निगेटिव डिस्टेंस नहीं हो सकता, यानी ऑप्शन नंबर ए, यानी डिस्प्लेसमेंट आपका बारह मीटर और डिस्टेंस आपका बीस मीटर। तो इससे ना बहुत सारे कंसेप्ट बनाए जा सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, आपके अगर एग्जाम में आते हैं तो आप उसको अच्छे से बना पाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। A particle moves along a straight line O X. एक पार्टिकल है जो कि ओ एक्स स्ट्रेट लाइन पर मूव कर रहा है किसी टाइम टी में, और जो टाइम है वो सेकेंड में दिया जा रहा है, डिस्टेंस एक्स है जो मीटर में दिया जा रहा है। तो आपको बताना है कि वो जो आपका बॉडी जो मूव कर रहा है उसका रिलेशन हमें समय के साथ दे रहा है। तो आपको क्वेश्चन से पूछा जा रहा है कि how long would particle travel before coming to rest, यानी वो बॉडी, वो पार्टिकल रेस्ट में कब आएगा, कितने डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद। यानी कहने का मतलब है कि हमें रिलेशन दिया जा रहा है डिस्टेंस में और किसका बच्चे, और आपके टाइम में, टाइम और टाइम एंड डिस्टेंस में रिलेशन दिया जा रहा है हमें, ठीक है। एक हमें पता चल गया टाइम एंड डिस्टेंस में रिलेशन दिया जा रहा है। तो आपको क्वेश्चन से पूछा जा रहा है कि वो बॉडी कितने दूरी तक चलेगा रेस्ट में आने से पहले, रेस्ट में आने से पहले कितने दूरी तक चलेगा, यानी उसका बाद का वेलोसिटी जीरो हो जाएगा और इस जब वेलोसिटी आपका जीरो होगा उस समय तक वो कितना डिस्टेंस को ट्रेवल कर लिया होगा, ये आपको पूछा जा रहा है। एक कण की सीधी रेखा ओ एक्स के साथ चलता है समय टी सेकेंड में और दूरी एक्स मीटर है, तो उसका रिलेशन इतना दिया जा रहा है। तो आपको बताना है कि आराम से पहले कण कितने दूरी तक यात्रा कर लेगा, ठीक है। तो चलिए इसे क्या करेंगे, हम इरेज कर देंगे और इसे बनाएंगे। कैसे बनाएंगे देखिए, देखिए आपको डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, सॉरी आपको डिस्टेंस का रिलेशन दे रहा है समय के साथ, तो हम आपको इससे पिछले वाले दो वीडियो में हमने आपको बताया भी है, क्वेश्चन भी समझाया है कि जब भी आपको वेरिएबल डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट दे और वेलोसिटी निकालने के लिए कहे तो वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, हम d v by d t, v equal to क्या निकालते हैं, d v by d t निकाल देते हैं। और ये जो एक्स है, sorry d v by d t नहीं करते हैं, ये करते हैं d x by d t कर देते हैं, ठीक है। और ये एक्स को हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं समय के साथ। तो ये चालीस का डिफ्रेंशिएशन कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा।
ये बारह का बारह हो जाएगा, बारह टी का, और ये थ्री टी क्यूब का थ्री टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और आपसे पूछा जा रहा है कि आखिर वो कितने डिस्टेंस तक चल लेगा, कब, जब वो रेस्ट में हो जाए, यानी रेस्ट में जाने से पहले वो कितने दूरी तक चल लेगा, आराम से पहले कण कितने दूरी तक यात्रा करेगा, ठीक है, कितने दूरी तक यात्रा करेगा। तो देखिए कब वो आराम में आएगा, अगर ये समय हम निकाल लें और उस समय को हम इस डिस्प्लेसमेंट में डाल लें तो हमें डिस्प्लेसमेंट निकल जाएगा, डिस्टेंस निकल जाएगा कि हाँ वो इतना दूरी तक गया तब वहाँ जाके क्या हो गया, स्टॉप हो गया, रेस्ट में आ गया। तो हम क्या करेंगे, सिंपली वेलोसिटी को हम अपने जीरो के बराबर कर लेंगे ताकि हमें यहाँ से समय मिल जाए। तो three T square equal to twelve, तो थ्री फोर या ट्वेल्व, तो टी इक्वल टू क्या हो गया, टू सेकेंड, यानी दो सेकेंड तक क्या करेगा वो चलेगा और दो सेकेंड के बाद क्या हो जाएगा, रेस्ट में आ जाएगा। तो हम क्या करने वाले हैं कि इसी दो सेकेंड के बीच में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया उसको निकाल लेंगे। तो ये कैसे निकालेंगे, इसको हम क्या करेंगे, एक्स में डाल देंगे। तो forty plus twelve into two minus two का क्यूब। ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, कभी अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछता है तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको दो दो कंसेप्ट सिखाया जा रहा है, एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ से वेलोसिटी निकालना, ठीक है। अगर आपको कभी कभी क्वेश्चन से सिंपली टाइम निकालने के लिए पूछ देगा, टाइम निकालने निकालिए बस आंसर आ गया। यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर दिया गया है, डिस्प्लेसमेंट पूछ दिया गया है। तो ये क्या हो गया, एक ही क्वेश्चन में आपको दो दो क्वेश्चन सीखने के लिए मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करने वाले हैं हम, फोर्टी माइनस बारह दूना चौबीस प्लस साइड प्लस चौबीस, और ये क्या हो गया माइनस टू टू जा फोर टू जा एट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका कितना आंसर होगा, ये आएगा forty plus twenty four minus eight, यानी सिक्सटी फोर माइनस एट, यानी कितना हो जाएगा sixty four minus eight. Marker काम नहीं कर रहा है बच्चे, सिक्सटी फोर माइनस एट, तो सिक्सटी फोर माइनस एट का वैल्यू कितना आएगा फिफ्टी सिक्स, यानी फिफ्टी सिक्स मीटर, कितना फिफ्टी सिक्स मीटर, यानी ऑप्शन नंबर सी, यानी वो छप्पन मीटर तक चलेगा और उस चलने के बाद क्या करेगा, उसका वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, यानी वो रेस्ट में आ जाएगा। वेलोसिटी रेस्ट में आने का मतलब उसका वेलोसिटी जीरो हो गया, तभी तो रेस्ट में आएगा। तो ये कुछ पांच क्वेश्चन थे बच्चे, आपने ट्राई किया होगा खुद से अगर, तो आपको कुछ भी स्कोर आया होगा तो हमें ज़रूर बताइएगा। आप मेहनत करते रहिए, आपका स्कोर बढ़ेगा जरूर है, जरूर बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो चलिए बच्चे वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आपके लिए एक स्ट्रैटेजी वीडियो भी हम देने वाले हैं कि हम किस तरीके से सिलेबस को कवर करेंगे, कैसे कैसे बता देंगे। तो चलिए ये वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में प्लीज़ शेयर कीजिएगा, आप हमें सपोर्ट कीजिए बच्चे, अभी आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। तो तब तक के लिए वीडियो को रखते हैं। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।